Labrador retriever versus German shepherd versus Doberman pinscher, ये तीनों ही काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर डॉग ब्रीड है और आज की इस वीडियो में हम तीनों ही डॉग ब्रीड को कंपेयर करने वाले हैं। देखेंगे कि आपके हिसाब से आपके लिए कौन सा डॉग ब्रीड बेस्ट रहेगा। तो काफ़ी कुछ इन डॉग ब्रीड के बारे में आपको जानकारी भी मिलने वाली है और हेल्पफुल टिप्स भी मिलने वाली है। तो ये वीडियो को पूरा देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। लाइक एम रखते हैं हम वन के लाइक्स का, तो ज़रूर से कंप्लीट कर लीजिएगा। पहले थोड़े इन डॉग ब्रीड के बेसिक्स के बारे में जान लेते हैं, जैसे कि ये डॉग ब्रीड का ओरिजिन कहाँ से है। तो German shepherd का ओरिजिन जर्मनी से है। ये डॉग ब्रीड को पुराने समय में as a herding dog breed use किया जाता था और आज के समय में इनको काफ़ी सारे वेरियस टास्क परफॉर्म में यूज़ किए जाते हैं। बात करूँ Labrador रिट्रीवर्स की, तो ये डॉग ब्रीड का ओरिजिन कनाडा से है। ये डॉग ब्रीड को एज अ रिट्रीवर की तरह यूज़ किया जाता था, यानी जब शिकारी कुछ शिकार करता था तो ये डॉग ब्रीड जाके उसे रिट्रीव करके शिकार के पास आ, शिकार को ले आते थे अपने ओनर के पास बिना उन्हें खाए। बात करूँ Doberman pinscher की, तो इन डॉग ब्रीड का ओरिजिन जर्मनी से है। इनको कार्ल लुइस Doberman ने ब्रीड किया था उनकी प्रोटेक्शन के लिए, जो कि एक टैक्स कलेक्टर थे। तो ये डॉग ब्रीड को एज अ गार्ड डॉग की तरह उन्होंने ब्रीड किया था। बात करूँ इन डॉग ब्रीड की ग्रुप्स की, तो जैसे मैंने बताया German shepherd हर्डिंग ग्रुप से बिलोंग करता है। जो Labrador retriever है वो गन डॉग की तरह यूज़ किए जाते थे। साथ साथ जो Doberman pinscher है वो वर्किंग डॉग्स ब्रीड की तरह यूज़ किए जाते थे। चलिए जानते हैं इन डॉग ब्रीड की रैंकिंग क्या चल रही है आजकल। तो जो रैंकिंग है Labrador retriever की रैंकिंग नंबर वन पे है इन तीनों में से। दूसरे पे आता है German shepherd और नंबर सोलह पे आता है Doberman पिंचर्स। चलिए डिस्कस कर लेते हैं अगर आपको इनको रखना है तो किस टाइप का घर चाहिए होगा, साथ साथ इनके हाइट और वेट के बारे में। बात करूं मैं Labrador retriever के हाइट की, तो इन डॉग ब्रीड की हाइट जो है मेल में हो जाती है 56 से लेकर 61 सेंटीमीटर और फीमेल में होती है 53 से लेकर 58 सेंटीमीटर। उसी जगह अगर मैं बात करूं German shepherd की, तो उनकी मेल में हो जाती है 60 से 65 सेंटीमीटर और फीमेल में होती है 55 से 60 सेंटीमीटर, जो कि Labrador retriever से थोड़ी ज़्यादा होती है। बात करूँ Doberman की, तो ये डॉग ब्रीड ये दोनों ही डॉग ब्रीड के मुकाबले में ज़्यादा होता है हाइट में। मेल में होती है 66 से लेकर 71 सेंटीमीटर और फीमेल में होती है 61 से लेकर 66 सेंटीमीटर। तो इनकी हाइट को जैसे मैंने बताया उस हिसाब से आपको अंदाज़ा आ रहा होगा कि ये डॉग ब्रीड स्मॉल साइज़ के अपार्टमेंट या स्मॉल साइज़ के हाउसेज में नहीं रह सकते। इनको फ्रीली मूविंग स्पेस चाहिए होगी। तो आपका घर मीडियम साइज़ का हो या लार्ज साइज़ का हो तो आराम से आप इन्हें रख सकते हो, लेकिन अगर आपके पास घर में सिर्फ एक ही रूम है तो इनको रखने में आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। चलिए बात करते हैं वेट की। तो वेट में जो Labrador retriever का वेट है वो 27 से लेकर 34 केजी तक हो जाता है मेल में, और फीमेल में होता है 25 से लेकर 32 केजी। उसी जगह Labrador retriever के अलावा हम German shepherd की बात करें तो मेल में होता है 30 से लेकर 40 केजी और जो फीमेल में होता है 22 से 32 केजी।
जो कि Labrador के मुकाबले में थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल सकता है आपको। बात करूँ मैं Doberman की तो उनका वेट 40 से 45 केजी तक मेल में हो जाता है और फीमेल में 32 से 35 केजी। ये दोनों ही dog breed Labrador retriever German shepherd के मुकाबले में वेट में ज़्यादा हो सकते हैं। चलिए अब पॉइंट डिस्कस करते हैं ट्रेनिंग का, का क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आ जाता है इन डॉग ब्रीड के ट्रेनिंग में। इनमें सबसे ज़्यादा लीस्ट ट्रेनिंग, यानी अगर इन तीनों को में से ही आपको देखना है कि मैं ये तीनों लूँ और किसको कम ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो है Labrador retriever. ये डॉग ब्रीड के बारे में आपने सुना होगा, काफ़ी फ्रेंडली होते हैं। ये ज़्यादातर जो है डॉग ब्रीड आसानी से घुल मिल जाते हैं लोगों के साथ। तो ये जो Doberman है या फिर German shepherd है, उनके मुकाबले में आप इनको जो है ट्रेनिंग कम देने की आ सकती है। ऐसा नहीं कि नहीं देनी है, देनी है, लेकिन जो German shepherd है या Doberman है उनको ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि ये डॉग ब्रीड जो है गार्ड टाइप में आते हैं तो जल्दी से घुलते मिलते नहीं है, तो इनको थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए इनकी ट्रेनिंग पे ख़ास ध्यान देना पड़ता है आपको। बात करूँ इसमें से सबसे इजी क्वेश्चन या फिर ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वो है इसमें से फर्स्ट टाइम ओनर के लिए कौन सा बेटर रहेगा। तो इसके लिए आपको क्लियर चॉइस रहेगी, वो है Labrador retriever. ये तीनों ही डॉग ब्रीड में Labrador retriever फ्रेंडलीएस्ट होता है, जल्दी से सोशलाइज हो जाता है, ट्रेन भी इजी होता है, इसलिए आपको अगर लेना है फर्स्ट टाइम की ओनर की तरह तो Labrador मैं सजेस्ट करूँगा आपको, क्योंकि ये डॉग ब्रीड को अगर आप लाते हो तो आपको German shepherd या Doberman जितना आपको इनमें ध्यान ट्रेनिंग के मामले में नहीं देना होगा। और आपको लाना है एज अ वॉच डॉग की तरह या फिर गार्डिंग पर्पज़ से ला रहे हो तो आपके लिए कौन से डॉग ब्रीड बेस्ट रहेंगे। अगर वॉच डॉग की तरह लाना चाहते हो तो German shepherd और Doberman बेस्ट चॉइस रहेंगे, क्योंकि ये डॉग ब्रीड काफ़ी अच्छे, अटेंटिव, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, फियरलेस होते हैं। Labrador इस मामले में थोड़ा सा कम आ जाता है। बात करूँ गार्डिंग पर्पज़ की तो गार्डिंग में भी आपको German shepherd और जो है Doberman एक्सट्रीमली प्रोटेक्टिव रहेंगे। उसी जगह Labrador एवरेज डिफेंडर की तरह काम करते हैं। इन तीनों ही डॉग ब्रीड के टेम्परामेंट्स की बात करें तो German shepherd क्यूरियस होते हैं, अलर्ट होते हैं, करेजियस होते हैं, इंटेलिजेंट होते हैं, साथ साथ लॉयल, वॉचफुल होते हैं। बात करूँ उसी जगह Labrador retriever की तो वो loyal, gentle, easy going, cheerful, intelligent, alert, साथ साथ लविंग और एनर्जी से भरे हुए डॉग ब्रीड होते हैं। बात करूँ Doberman की तो मैंने जैसे बताया फियरलेस, लॉयल, ओबीडियंट, साथ साथ ये अलर्ट रहते हैं, काफ़ी एनर्जी से भरे हुए और इंटेलिजेंट भी होते हैं। अब बात करते हैं सोशलाइजेशन नीड्स की। अब क्योंकि ये डॉग ब्रीड को जो है रख रहे हो आप, तो इनको जो है सोशलाइज कराना काफ़ी ज़रूरी होता है दूसरे पेट्स से, एनिमल से, लोगों से, अलग अलग साउंड से, जगहों से, जिससे कि ये डॉग ब्रीड कभी भी अचानक जाए तो घबरा ना जाए, काट ना ले या फिर ऐसा ऐसा ना करे कि एग्रेसिव रहे। तो इस मामले में तीनों ही डॉग ब्रीड को आपको सोशलाइजेशन की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे ईजीली सोशलाइज Labrador retriever हो जाएगा। इनको जो है सोशलाइजेशन में ज़्यादा इंटरेक्शन, मतलब बहुत ज़्यादा ध्यान से करने की ज़रूरत नहीं है German shepherd और Doberman के मुकाबले में, क्योंकि उन डॉग ब्रीड को जो है आपको ध्यान से जो है इंटरेक्शन करना पड़ेगा दूसरे लोगों से, आराम से धीरे धीरे मिला के, फिर जाके वो लोग धीरे धीरे सोशलाइज होंगे। काफ़ी लोग बोल रहे थे क्या अपार्टमेंट फ्रेंडली है, यानी अगर मीडियम या लार्ज साइज़ का अपार्टमेंट भी है मेरा तो क्या फ्रेंडली रहेंगे? हाँ, तीनों डॉग ब्रीड रह सकते हैं अपार्टमेंट में, लेकिन याद रहे आपको इनकी जो है कुछ ऐसी चीज़ों पे ध्यान देना पड़ेगा जो कि आपको अपार्टमेंट में रख रहे होने तो आसानी होगी, जैसे कि एक्सरसाइज। अब एक्सरसाइज के मामले में तीनों ही डॉग ब्रीड को एक्सरसाइज की ज़रूरत होती है, वरना हेल्थ इश्यूज़ देखने को मिल सकते हैं। तीनों ही डॉग ब्रीड को आपको डेली आपको 15 से 20 या 25 मिनट की एक्सरसाइज या वॉकिंग ज़रूर से करानी चाहिए, जिससे कि इनकी हेल्थ अच्छी बने रहे। अगर अपार्टमेंट में रहते हैं तो ख़ास ले जाना चाहिए, क्योंकि घर में रह रह के वो एनर्जी रिलीज़ नहीं कर पाएंगे, घर में किसी चीज़ को च्यू कर लेंगे, काट लेंगे, कोई बॉटल से खेलने लग जाएगा, ऐसी सब चीज़ें कर सकते हैं। अब देखते हैं एडेप्टेबिलिटी की। तो एडेप्टेबिलिटी के मामले में तीनों ही डॉग ब्रीड जो है इंडियन वेदर्स में आराम से रह सकते हैं, अलग अलग लाइफ टाइम्स लाइफ स्टाइल्स को चेंज कर लेते हैं, अडेप्ट कर लेते हैं और आसानी से एक लिविंग एनवायरनमेंट में रहते हैं एक अच्छे डॉग ब्रीड की तरह। अब कुछ लोग बोल रहे होंगे कि सर मैं थोड़ा ज़्यादा बाहर रहता हूँ या ऑफिस में ज़्यादा रहता हूँ, तो क्या इन डॉग ब्रीड को अकेले रख सकते हैं? तो देखो, ये तीनों ही डॉग ब्रीड में से कोई भी ऐसा डॉग ब्रीड नहीं तो ज़्यादा समय तक अकेला रह सके। इन तीनों ही डॉग ब्रीड को कोई ना कोई घर पे चाहिए, फैमिली मेम्बर या कोई ना कोई। अगर आप इनको ज़्यादातर अकेला रखोगे तो ये डॉग ब्रीड डिप्रेशन में जा सकते हैं, बाक करेंगे, हाउलिंग करेंगे, क्राई करेंगे, तो इस सब की चीज़ें आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो अगर आप कोई ऐसे इंसानों से ज़्यादातर बाहर रहते हैं तो मैं सजेस्ट करूँगा आप इन तीनों ही डॉग ब्रीड के साथ ना जाए, कोई ना कोई घर पे रहता हो, फैमिली मेम्बर हो तो आराम से आप जा सकते हो। चलिए बात करते हैं इनके हेल्थ इश्यूज़ में। तो हेल्थ इश्यूज़ में आपको जो है Labrador retriever एक हेल्दी तो ब्रीड होता है, लेकिन कुछ ऐसे हेल्थ इश्यूज़ आते हैं जो आपको रेगुलरली वेट को चेकअप कराना ज़रूरी आ जाता है। इनमें थोड़े से हेल्थ इश्यूज़ देखने को मिल सकते हैं ज़्यादा बाकी दोनों डॉग ब्रीड के मुकाबले में। उन दोनों डॉग ब्रीड भी हेल्दी होते हैं कॉमनली, लेकिन उनमें भी अगर आप एक्सरसाइज नहीं दे रहे हो प्रॉपरली, ना कुछ हो रहा है, खाना नहीं खा रहे अच्छे से, तो आपको ज़रूर से वेट विजिट जो रेगुलर तो करनी चाहिए और ऐसे भी चेकअप के लिए ले जाना चाहिए। चलिए बात कर लेते हैं इनके खाने के मामले में। तो तीनों ही डॉग ब्रीड का जो है डाइट प्लान आपको ज़रूर से बनाना पड़ेगा। कुछ भी आप नहीं खिला सकते, मिर्च मसाला ऐसा नहीं दे दिया, मीठा दे दिया, मीठा दे दोगे तो क्या होगा, हेयर फॉल ज़्यादा प्रॉब्लम करेगा, तो ये सब चीज़ें हो सकती है। तो इनका डाइट प्लान आपको प्रॉपरली फॉलो कराना पड़ेगा, अच्छे से इनको खिलाना पड़ेगा। साथ साथ मैं बात कर रहा हूँ हेयर फॉल की, तो काफ़ी लोगों को दिक्कत होती है कि ज़्यादा हेयर फॉल पसंद नहीं है घर में, यहाँ वहाँ कपड़ों पे। तो अगर आप ऐसी डॉग ब्रीड ढूंढ रहे हो जिसके हेयर फॉल काफ़ी कम हो इन तीनों में से, तो आप Doberman के ब्रीड के साथ जा सकते हो, क्योंकि Labrador retriever में और German shepherd में हेयर फॉल का जो है ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, उनका कोट अलग होने के कारण, जो कि साल में ईयरली जो होता है एक या दो बार जो आपको देखने को मिलेगा हेयर फॉल, साथ साथ नॉर्मल भी थोड़ा बहुत देखने को मिल सकता है, इसलिए रेगुलरली कॉम इनका ज़रूर से करें।
ये dog ब्रीड के जो हेयर टाइप्स है अलग अलग टाइप्स में आते हैं, साथ साथ कलर्स भी आपको देखने को मिल सकते हैं। जो German shepherd ज़्यादातर जो है ब्लैक एंड टैन में देखने को मिल सकता है और वाइट में भी होते हैं, वो काफ़ी रेयर होते हैं, लेकिन जो टैन, रेड, सिल्वर है, इन कलर में आपको आसानी से मिल जाएगा। बात करूँ Labrador retriever की तो वो ब्लैक, येलो, चॉकलेट इन सब कलर में देखने को मिलते हैं। और बात करूँ Doberman pinscher की तो red, blue, white, brown, black and tan, black tan ये सब कलर्स में आपको देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं आपके घर पे छोटे बेबीज़ है तो क्या इनको रखना चाहिए, कौन सा dog ब्रीड अच्छा रहेगा। तो इस मामले में जो है आपको तीनों dog ब्रीड को सोशलाइज तो करना ही पड़ेगा सर, लेकिन सबसे अच्छा जो आता है वो है Labrador retriever. अगर रख रहे हो आजू बाजू बेबी है तो हमेशा इधर किसी बड़े का होना ज़रूरी है, क्योंकि खेलते खेलते बेबी इनकी पूंछ खींच ले या फिर पैर रख दे तो मे बी ये खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए, हटाने के लिए ऐसी सब चीज़ें कर सकते हैं, इसलिए किसी बड़े का होना हमेशा वहाँ ज़रूरी है। तो ये था इनके बीच में कंपैरिजन। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, कुछ ना कुछ जानने मिला होगा। अगर मिला है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए।